Hi guys, welcome back to another session. मैं आभा भनोट लेकर आई हूं आपके लिए current affairs का एपिसोड नंबर 698 और आज की तारीख है 25 जून 2020। हमारे दो चैनल्स हैं Pinnacle और फ्रंटियर आईएएस, और अगर अब तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C C G L Pinnacle dot com और बलजी ढाका डॉट कॉम, इन दोनों को विजिट करना ना भूलिएगा। ये सेशन हर रोज सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है और साथ ही साथ वीडियो के एंड में आपसे क्विज के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जिनका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। पहला क्वेश्चन है, शहरी गरीबों को रोजगार गारंटी देने के लिए कौन सा राज्य मुख्यमंत्री श्रमिक योजना शुरू करेगा? तो इसका सही जवाब है झारखंड। और दूसरा प्रश्न है, ब्रिटेन के वित्तीय आचरण प्राधिकरण एफसीए का नया सीईओ किस भारतीय मूल के व्यक्ति को नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब है निखिल राठी। स्टार्ट करेंगे आज के क्वेश्चंस के साथ। वियतनाम द्वारा आयोजित 36वें एशियान शिखर सम्मेलन का थीम क्या है? तो इसका सही जवाब है option number B, cohesive and responsive. 36वां ASEAN association of South East Asian nation शिखर सम्मेलन 26 जून को वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए आयोजित किया जाएगा और इसकी थीम है कोहेसिव एंड रिस्पॉन्सिव। यहाँ फोटो में देख सकते हैं। 2020 में एशियान की अध्यक्षता वियतनामी प्रधानमंत्री गुएन जुआन फूक करेंगे। वे डिजिटल युग में महिला सशक्तिकरण पर विशेष सत्र पर अध्यक्षता करेंगे। उद्योग और व्यापार के वियतनामी मंत्री क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक भागीदारी आरसीईपी पर मंत्री स्तरीय बैठक की अध्यक्षता करेंगे। 36वां एशियान शिखर सम्मेलन जो पहले अप्रैल में आयोजित होने वाला था, जो कोविड नाइन्टीन महामारी के व्यापक प्रसार के कारण स्थगित कर दिया गया था। एशियान के सदस्य Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand और वियतनाम है। एशियान का हेडक्वार्टर जकार्ता इंडोनेशिया में है। यहाँ पे क्विक रिवीजन की बात करें तो कोविड नाइन्टीन रिस्पॉन्स पर आयोजित विशेष एशियान शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किस देश के प्रधानमंत्री ने की है? तो इसका सही जवाब है वियतनाम। बात करें वियतनाम की तो इसकी कैपिटल है हनोई और करेंसी है वियतनामीज डोंग। अगला प्रश्न है, कौन सी राज्य सरकार गरीबों के लिए इंदिरा रसोई योजना शुरू करेगी? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, राजस्थान। समाज के आर्थिक रूप से कमजोर लोगों के लिए शुद्ध और पौष्टिक भोजन प्रदान करने के लिए राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने इंदिरा रसोई योजना की घोषणा की है। योजना के तहत दिन में 2 बार रियायती दर पर भोजन उपलब्ध होगा ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि राज्य में कोई भी भूखा ना सोए। योजना के सफल कार्यान्वयन के लिए राज्य सरकार राज्य के प्रत्येक जिले में स्थानीय गैर सरकारी संगठनों एनजीओ में भागीदारी करेगी।
योजना के लिए राज्य सरकार द्वारा हर साल 100 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। 31 मार्च 2020 को राजस्थान राज्य सरकार की पिछली सब्सिडी वाली भोजन योजना अन्नपूर्णा रसोई योजना की अवधि समाप्त हो गई थी, जिसे वसुंधरा राज्य की सरकार ने लॉन्च किया था। यहाँ पे क्विक रिवीजन की बात करें तो किस राज्य ने नागरिकों को मुफ्त भोजन प्रदान करने के लिए मुख्यमंत्री दीदी रसोई शुरू की है? तो इसका सही जवाब है झारखंड। बात करें राजस्थान के फेमस डैम्स और रिवर्स की तो Jawahar Sagar Chambal, Jaswant Sagar Luni, Rana Pratap Sagar Chambal. National park है Ranthambore national park, Sariska tiger reserve, Keoladeo national park, desert national park. Rajasthan की कैपिटल है जयपुर, गवर्नर है कलराज मिश्रा और सीएम है Ashok Gehlot. World heritage sites की बात करें तो जयपुर सिटी और जंतर मंतर। अगला प्रश्न है, W W E superstar the Undertaker ने हाल ही में अपनी सेवानिवृत्ति की घोषणा की है, उनका असली नाम क्या है? तो इसका सही जवाब है option number B, Mark Calaway. Mark Calaway entertainment wrestling world यानी डब्ल्यू डब्ल्यू ई की दुनिया में यह अंडरटेकर या डेडमैन नाम से मशहूर हैं। उन्होंने हाल ही में संन्यास का ऐलान कर दिया है। यहाँ आप फोटोग्राफ में देख सकते हैं। कैलावे मल्टीपल हैवीवेट चैंपियन, छह बार टैग टीम टाइटल होल्डर और रॉयल रंबल के विजेता रह चुके हैं। उन्होंने 1987 में वर्ल्ड क्लास चैंपियनशिप रेसलिंग से अपने करियर की शुरुआत की थी और 1990 के दशक में डब्ल्यू डब्ल्यू ई में चले गए थे। यहाँ पे क्विक रिवीजन की बात करें तो किस देश के पूर्व क्रिकेट कप्तान सना मीर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास की घोषणा की है? तो इसका सही जवाब है पाकिस्तान। अगला प्रश्न है, आरआईसी रूस भारत चीन त्रिपक्षीय समूह बैठक की मेजबानी किस देश ने की है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, रूस। रूस भारत चीन आरआईसी त्रिपक्षीय वार्ता की मेजबानी रूस द्वारा की गई। इसके अलावा रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मनी पर सोवियत संघ की जीत की 75वीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में विजय परेड में शामिल हुए। हाल ही में गलवान घाटी में चीनी सैनिकों के साथ मुठभेड़ में 20 भारतीय सैनिक शहीद हो गए थे। आरआईसी समूह के निर्माण का विचार ब्रिक्स समूह से बहुत पहले वर्ष 1998 में तत्कालीन रूसी विदेश मंत्री द्वारा दिया गया था। हालांकि आरआईसी समूह को उतना महत्व नहीं दिया गया जितना ब्रिक्स समूह को दिया गया है। यहाँ फोटोग्राफ में देख सकते हैं। यद्यपि तीनों देशों के नेताओं द्वारा संयुक्त राष्ट्र महासभा जैसे बहुपक्षीय सम्मेलनों के दौरान बैठक का आयोजन किया जाता रहा है। तीनों देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक में कोरोना संकट के बीच विश्व की मौजूदा आर्थिक और राजनीतिक स्थिति पर चर्चा की। बात करें रशिया की तो इसकी कैपिटल है मॉस्को और करेंसी है रशियन रूबल। अगला प्रश्न है, केंद्रीय मंत्री श्री रमेश पोखरियाल निशंक ने हाल ही में उच्च शिक्षा संस्थानों के लिए कौन सी पहल शुरू की है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, युक्ति 2.0। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री श्री रमेश पोखरियाल निशंक ने नई दिल्ली में उच्च शिक्षा संस्थानों के लिए युक्ति 2.0 पहल की शुरुआत की है। युक्ति 2.0 उच्चतर शिक्षा संस्थानों की सभी प्रौद्योगिकियों और स्टार्टअप संबंधित सूचनाओं को व्यवस्थित करने के लिए पहला राष्ट्रीय नवाचार और प्रौद्योगिकी मंच है। इसका उद्देश्य छात्रों, संकाय, पूर्व छात्रों और उनके संबंधित इंक्यूबेटरों द्वारा बनाए गए विभिन्न तकनीकों, उत्पादों, नवाचारों और स्टार्टअप्स पर सूचनाओं का भंडार बनाकर राष्ट्रीय नवाचार और उद्योगिकी डेटाबेस तैयार करना है। यहाँ पे क्विक रिवीजन की बात करें तो त्रिपुरा सरकार कोविड 19 के दौरान स्कूली छात्रों के लिए 25 जून से प्ले लिटिल स्टडी लिटिल नामक एक योजना शुरू करेगी। अगला प्रश्न है, 2017 के पीपीपी क्रय शक्ति क्षमता के आधार पर कौन सा देश तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला देश बन गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, भारत। विश्व बैंक के अनुसार भारत 2017 के क्रय शक्ति क्षमता परचेजिंग पावर पैरिटी पीपीपी के आधार पर अमेरिका और चीन के बाद तीसरे सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला देश बना हुआ है। सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी के स्तर पर रुपया प्रति डॉलर पीपीपी 2017 में बढ़कर 20.65 हो गया, जो 2011 में 15.55 था। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एनएसओ के अनुसार वर्ष 2017 में भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बना रहा। पीपीपी आधारित वैश्विक वास्तविक व्यक्तिगत खपत में हिस्सेदारी और सकल पूंजी निर्माण के आधार पर भी भारत तीसरे सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। विश्व बैंक ने इंटरनेशनल कंपैरिजन प्रोग्राम आईसीपी के तहत संदर्भ वर्ष 2017 के लिए नया पीपीपी जारी किया है। आईसीपी में 176 देश शामिल थे। संयुक्त राष्ट्र सांख्यिकी आयोग यूएनएससी के तहत आईसीपी दुनिया की सबसे बड़ी आंकड़ा संग्रह पहल है। इसका मकसद पीपीपी का आकलन करना है, जो दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं में आर्थिक गतिविधियों की तुलना के लिहाज से महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, खादी और ग्रामोद्योग आयोग केवीआईसी ने हाल ही में किस राज्य में कुम्हार सशक्तिकरण योजना शुरू की है? तो इसका सही जवाब है option number B, Rajasthan. Khadi व Gramodyog Aayog, Khadi and village industries commission KVIC ने राजस्थान में पोखरण की सबसे प्रसिद्ध रही बर्तनों की कला की तथा कुम्हारों को मुख्य धारा से जोड़ने के लिए कुम्हार सशक्तिकरण योजना की शुरुआत की है। पोखरण में कुम्हारों के परिवारों को इलेक्ट्रॉनिक पावर चाको का वितरण किया गया है। केवीआईसी ने गांवों में साढ़े तीन सौ प्रत्यक्ष रोजगार का भी सृजन किया है। 400 रेलवे स्टेशनों पर केवल मिट्टी टेराकोटा के बर्तनों में खाद्य पदार्थों की बिक्री होती है, जिनमें से राजस्थान के दो जैसलमेर और बाड़मेर शामिल हैं। दोनों प्रमुख रेल मार्ग पोखरन के सबसे नजदीक हैं। KVIC द्वारा राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, जम्मू और कश्मीर, हरियाणा, पश्चिम बंगाल, असम, गुजरात, तमिलनाडु, ओडिशा, तेलंगाना और बिहार जैसे राज्यों के कई दूर दराज इलाकों में कुम्हार सशक्तिकरण योजना की शुरुआत की गई है। अगला प्रश्न है, हाल ही में कोलकाता हवाई अड्डे पर तस्करी के दौरान दुर्लभ पक्षी मकाओ को जब्त किया गया है, ये किस पक्षी की प्रजाति है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, तोता। राजस्व आसूचना निदेशालय DRI ने वन्यजीव तस्करी के एक बड़े गिरोह का भंडाफोड़ कर 22 दुर्लभ पक्षी बरामद किए, जिसमें मकाओ भी शामिल है। पक्षियों को बांग्लादेश से भारत लाया गया था। कोलकाता हवाई अड्डे पर जब्त किए गए अन्य दुर्लभ पक्षियों में से तोते की कई प्रजातियां भी थी। तस्करी कर लाए गए इन पक्षियों को अंतर्राष्ट्रीय संधि के तहत संरक्षण प्राप्त है। DRI के मुताबिक नशीले पदार्थ, नकली सामान और मानव तस्करी के बाद अवैध रूप से वन्य जीवों की तस्करी का धंधा दुनिया में चौथा सबसे बड़ा संगठित अपराध है। यहाँ फोटोग्राफ में देख सकते हैं, मकाओ लंबे पूंछ वाले रंगीन नई दुनिया के तोते होते हैं। वे पक्षी पालन के रूप में लोकप्रिय हैं, हालांकि उनकी कई जंगली प्रजातियां भी पाई जाती हैं। अगला प्रश्न है, पांच दिवसीय virtual health care and hygiene expo का ई उद्घाटन किसने किया है? तो इसका सही जवाब है option number D, Mansukh Mandaviya. पांच दिवसीय virtual health care and hygiene expo का उद्घाटन 22 जून 2020 को मनसुख मंडाविया, केंद्रीय रसायन और उर्वरक राज्य मंत्री द्वारा किया गया। यह प्रदर्शनी भारत में पहली बार होने वाली वर्चुअल प्रदर्शनी है। वर्चुअल इवेंट 22 से 26 जून तक लाइव होगा। इसका आयोजन federation of Indian chambers of commerce and industry FICCI द्वारा किया गया है। भारत सरकार ने देश में बल्क ड्रग पार्क स्थापित करने के लिए कदम उठाए हैं। API को बल्क ड्रग के रूप में भी जाना जाता है। ये किसी भी दवा के निर्माण के लिए सबसे आवश्यक घटक है। अगला प्रश्न है, दुनिया में नंबर वन टेनिस खिलाड़ी नोवाक जोकोविच को कोरोना संक्रमित पाया गया है, वह किस देश से हैं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, सर्बिया। दुनिया के नंबर एक टेनिस खिलाड़ी नोवाक जोकोविच कोरोना पॉजिटिव पाए गए। जोकोविच के साथ साथ उनकी पत्नी भी कोरोना पॉजिटिव मिली है। कोरोना वायरस महामारी के बीच टूर्नामेंट के आयोजन करवाने और दूसरे देशों के खिलाड़ियों को लाने के लिए जोकोविच की आलोचना की गई है। इस दौरान सामाजिक दूरी बनाए रखने के नियम का पालन नहीं किया गया।
वे विक्टर ट्राइकी, ग्रिगोर दिमित्रोव और बोर्ना कोरिक के बाद वायरस के लिए सकारात्मक परीक्षण करने वाले चौथे खिलाड़ी हैं। जोकोविच ने एड्रिया टूर का आयोजन जरूरतमंद लोगों के लिए धन जुटाने के लिए सर्बिया की राजधानी में और फिर क्रोएशिया में किया गया। दिमित्रोव द्वारा अपनी सकारात्मक परिणाम घोषित किए जाने के बाद अंतिम कार्यक्रम रद्द कर दिया गया था। यहाँ पे क्विक रिवीजन की बात करें तो भारत ने पुरुषों की विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2021 की मेजबानी गंवा दी है। अब यह किस देश में आयोजित की जाएगी? तो इसका सही जवाब है सर्बिया। बात करें सर्बिया की तो इसकी कैपिटल है बेलग्रेड और करेंसी है सर्बियन दिनार। चलिए आज के सेशन की एक क्विक समरी देख लेते हैं। छत्तीसवें एशियन समिट की थीम क्या है? Cohesive and response. Indira Rasoi Yojana कहाँ स्टार्ट की गई है? राजस्थान में। दी अंडरटेकर नाम से जाने वाले एक फेमस रेसलर का रियल नेम क्या है? Mark Calaway. R I C Russia India China की ट्राइलेटरल मीटिंग कहाँ पे ऑर्गेनाइज की गई है? रशिया में। हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स के लिए स्टार्ट की गई एचआरडी मिनिस्ट्री द्वारा एक इनिशिएटिव का नाम क्या रखा गया है? Yukti 2.0। पीपीपी परचेजिंग पावर कैपेसिटी या परचेजिंग पावर पैरिटी के हिसाब से थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी कौन है? India. केवीआईसी ने कुम्हार सशक्तिकरण योजना किस राज्य में स्टार्ट की है? राजस्थान। कोलकाता एयरपोर्ट पर तस्करी के दौरान एक मकाओ नाम का पक्षी पाया गया है, वो किस प्रजाति का है? Parrot. Virtual health care and hygiene expo का उद्घाटन किसने किया है? मनसुख मंडाविया ने। फेमस टेनिस प्लेयर नोवाक जोकोविच जो हाल ही में कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं, वो किस कंट्री से बिलोंग करते हैं? सर्बिया। बात करें आज के क्विज फॉर द डे की तो पहला क्वेश्चन है, कौन सी राज्य सरकार गरीबों के लिए इंदिरा रसोई योजना शुरू करेगी? और दूसरा क्वेश्चन है, वियतनाम द्वारा आयोजित छत्तीसवें एशियान शिखर सम्मेलन की थीम क्या है? और अगर अब तक आपने चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और हमारी दोनों websites S S C C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम को विजिट करना ना भूलिएगा। Thank you so much.